मयूर के वैवाहिक और आर्थिक जीवन की समस्याओं के विषय में जो काउंसलिंग दी गई है पहले भाग में, उसको ज़रूर देख लें ताकि ये दूसरा भाग समझ आ जाए जिसमें पूरा समाधान बताया गया है।
तो सबसे पहले तो आपको अपना कैलकुलेशन करना है और एक बजट बनाना है। तो उस बजट के हिसाब से देखना है कि हाँ मेरा टोटल अमाउंट जो मुझे बचेगा अपना ईएमआई देने के बाद वो इतना बचेगा, तो एक बजट बन जाता है। तो उस बजट में हमें कौन सा कमरा या कौन सा घर मिल रहा है, ये नेहा के साथ आपको ढूंढना है और बताना है कि नेहा हमारी जो इनकम बची है उसमें मकान का किराया है, बिजली का बिल है, पानी का बिल है, टेलीफोन का बिल है, उसके बाद जो खाना पीना है, सब्जी हो गया, कपड़े हो गए, बच्चों का खर्चा हो गया, ये सारा एक लिस्ट बनाना पड़ेगा आपको अंदाजा लेके। और उसमें नेहा को भी शामिल करना है क्योंकि उनको भी पता होना चाहिए कि घर कैसे चलता है, उनकी उम्र बहुत कम है।
हम्म,
तो वो जब पूरा बन जाएगा लिस्ट, उसके हिसाब से जब आप घर ढूंढोगे तो आप नेहा को बोल सकते हो कि देखो सच्चाई ये है कि मैं पहले तो आपको माफी मांगनी पड़ेगी कि आपने ये सच्चाई उनको बताई नहीं थी कि आपके ऊपर कर्जा है, और माफी मांगने में कोई बुराई नहीं होती है, वो अच्छी बात होती है। पहले तो आप माफी मांग के ये बोलो कि जब मैंने शादी आपसे करी थी तो आपको ये सच्चाइयाँ कुछ बताई नहीं थी मैंने, तो वो मैं माफी माँगता हूँ। अब जो हालात है उसको सुधारना चाहता हूँ प्रभु के वचन के आधार पर चल के। और जैसा कि आप बता रहे कि नेहा भी अब विश्वास करने लगी हैं यीशु मसीह पर और वचन में बढ़ रही हैं, तो ये प्रभु का अनुग्रह है। ये भी हो सकता था कि वो जीवन भर यीशु मसीह पर विश्वास ना करे और ये सोचे कि मयूर ने मेरे साथ अच्छा नहीं किया, इसका मतलब इसका जो परमेश्वर है वो सच्चा नहीं हो सकता, ऐसा भी हो सकता था। तो मैं मानता हूँ कि कहीं ना कहीं प्रभु ने फिर भी आपको अनुग्रह दिया है।
हम्म,
तो वो उसकी सिद्ध इच्छा नहीं थी, परफेक्ट विल नहीं थी, परमिसिबल विल थी, जो मैंने सिखाया अपने वीडियोस में कि परमेश्वर कुछ बातों को फिर स्वीकार करता है कि ठीक है तुमसे गलती हो गई, लेकिन अगर तुम अभी भी वचन पे चलने को तैयार हो तो मैं मदद करूँगा, लेकिन जो तुमने किया है उसके परिणाम तुम्हें भुगतने पड़ेंगे, तो उनसे बचा नहीं जा सकता। ठीक है, कोई भी मसीह ये नहीं सोच सकता कि अब यीशु मेरी मदद कर रहा है तो फिर बुरे परिणाम क्यों होंगे।
हम्म,
नहीं हो सकते हैं, क्योंकि जो पहले किए हुए पाप हैं या गलतियाँ हैं उनके परिणामों से होकर ही गुजरना पड़ेगा, तभी प्रभु रास्ता निकालेगा, उससे आप बच नहीं सकते। वो सकरा रास्ता है, सकरा फाटक है। तो नेहा के साथ बैठ के ये फैसला करना पड़ेगा कि इस बजट में ये कमरा मिल रहा है और इस तरीके का हमारा जीवन होगा, क्या आप इसके लिए तैयार हैं? ये पहले फैसला दोनों को मिलकर करना पड़ेगा।
हाँ भैया।
और मैं समझता हूं कि अगर वो तैयार हो जाते हैं और एक छोटा कमरा भी मिलता है, अगर आप प्रभु से प्रार्थना करेंगे तो मिलेगा। उसका मतलब ये है कि अब आपको जितने भी फिजूल खर्ची है सारी रोकनी पड़ेगी।
मतलब अब ये शौक नहीं हो सकता कि मैं हर दो महीने में एक कपड़ा खरीद रहा हूँ या नेहा को लग रहा है कि मैं ये खरीदूं वो खरीदूं, नहीं, सब कुछ रोकना पड़ेगा जब तक आपका ईएमआई खत्म नहीं होता है। ठीक है, ये तो अच्छी बात है कि आपके डैडी आपकी मदद कर रहे हैं कि चलो मेरा बेटा जो है वो मुसीबत में है तो मैं मदद करूं, तो कहीं ना कहीं वो भी प्रभु का अनुग्रह आपके जीवन में है कि आपके पापा भले चंगे हैं, काम धंधा करते हैं, आपसे ज़्यादा उनकी इनकम है, उनका अपना घर है और वो आपकी मदद भी कर रहे हैं, तो ये भी एक अनुग्रह है। तो अभी भी प्रभु आपके साथ है। अगर आप सच्चे मन से अपने जीवन में ये सुधार लाना चाहते हो तो हो सकता है, लेकिन अगर आप फिर समझौता कर लोगे कोई ना कोई, फिर कोई गलती करोगे, फिर और डूबोगे। ठीक है, पहले जहां पर वचन को नहीं माना, इतनी सारी मुसीबतें आई हैं, इनसे बचने का रास्ता ये नहीं है कि और मुसीबतों में फंस जाओ और सांसारिक बुद्धि अपनाओ, नहीं, इससे बचने का रास्ता ये है कि अब मैं यीशु के वचन पर ही चलूंगा चाहे कुछ भी हो जाए। जब ऐसी सोच आती है तो मुसीबतें भले ही आ जाएं, लेकिन धीरे धीरे प्रभु आपको खड़ा करेगा और एक समय के बाद ये सारी मुसीबतें हट जाती है। तो उसका तरीका यही है जो मैंने आपको बताया कि पहले मम्मी डैडी से बात करो कि देखो वचन के आधार पर जब आप भैया के वीडियोस देखते हो और सारी बातें मानते हो, तो कहीं ना कहीं प्रभु ने ला के दिया है ना आपको भैया के वीडियोस, वो मिनिस्ट्री हमको ला के दी है ना सच्चाई समझने के लिए। तो फिर ये क्यों सोचते हो कि ये वाला वीडियो है उसमें सच्चाई नहीं है, सारे वचन उसमें भी दिखाए हुए हैं, तब आप अपना स्वार्थ क्यों लेके आते हैं बीच में? तो वो एक माँ को और एक पिताजी को ये स्वार्थ नहीं लाना चाहिए बीच में कि बेटा हमारे पास रहे तो ज्यादा अच्छा है, कल को हम बूढ़े हो जाएंगे तो हमारी सेवा करेगा। इस तरह का जो स्वार्थी माइंडसेट होता है उसमें बहुत समस्याएं होती है। हमेशा हर माता पिता को यीशु मसीह पर निर्भर रहना सीखना होगा। कभी भी ये बोझ बच्चों पर नहीं डाला जाता। बच्चे अपने आप में अगर अच्छे हैं और सच्चे मसीह हैं तो वो अपने माता पिता का जरूर ख्याल रखेंगे। अगर वो बीमार भी पड़ते हैं या उनको कोई आर्थिक तंगी होती है तो जो बच्चा सही में वचन में बढ़ रहा है वो उनकी मदद जरूर करेगा, क्योंकि ये उसकी जिम्मेवारी है। लेकिन उसका मतलब ये नहीं है कि माता पिता उस पर निर्भर हो जाए। माता पिता को तो हमेशा यीशु मसीह पर ही निर्भर रहना अगर वो मसीह है तो। तो पहले तो उनको ये समझना पड़ेगा, फिर उनको सच्चे दिल से ये बात स्वीकार करनी पड़ेगी, हाँ मयूर और नेहा आप लोग ठीक सोच रहे हो, जैसा भैया ने वीडियो में बताया हुआ है, आपका एक लाइफ होना चाहिए अलग से, आपके बच्चों के साथ एक परिवार होना चाहिए, हमारा संबंध बना रहेगा और आप अलग से एक ढूंढो। तो ये जो भी आपका बजट है, आप डैडी के साथ भी और मम्मी के साथ भी डिस्कस कर सकते हो कि किसमें कितना खर्चा आता है, क्योंकि उनको एक्सपीरियंस है। उनके साथ मिलके एक बजट बनाओ पूरा पेपर पे, और उस बजट के साथ डिसाइड कर लो कि जो किराए का पैसा निकलता है वो इतना ही निकलता है। अब उसमें छोटा सा कमरा मिले, झोपड़ी मिले, जो भी मिले, उसमें रहने के लिए तैयार हो जाओ। बिजली पानी होना चाहिए ताकि इंटरनेट होना चाहिए ताकि आपका काम चलता रहे। तो हो सकता है गर्मियों में दिक्कत हो, सर्दियों में दिक्कत हो, कुछ भी हो सकता है, बारिश में दिक्कत हो, लेकिन वो सब झेलना पड़ेगा, लेकिन वो रास्ता सीधा होगा प्रभु का। तो उस अवस्था में पत्नी को साथ ले लो कि भाई ये सिचुएशन है, अब अगर आप इसके लिए तैयार हैं तो हम ये कोशिश कल से ही शुरू कर देते हैं, समझ रहे हो? तो फिर प्रभु धीरे धीरे रास्ता निकालेगा जब आप सच्चे मन से इस नतीजे पर पहुंचते हो। तो जब वो कमरा मिल जाएगा आपको या घर मिल जाएगा तो फिर अपना सामान वगैरह वहाँ शिफ्ट कर लो और वहाँ पर अपना जीवन शुरू कर दो। बहुत डिसिप्लिन के साथ आपको रहना पड़ेगा। डिसिप्लिन का मतलब यह है कि आप फिजूल खर्चे बिल्कुल भी नहीं होगी, बिल्कुल भी नहीं होगी। छोटी छोटी बातों में पैसा बचाना पड़ेगा कि यार मेरा मन कर रहा है, चलो मैं कोल्ड ड्रिंक पी लेता हूँ। नहीं, पहले सोचना पड़ेगा कि यार कहीं ऐसा तो नहीं है कि फिर घर का कोई सामान रह जाए, सब्जी लानी है, कुछ भी करना है, दस दस रुपए भी काम मैटर करते हैं उसके बाद।
अगर आप ये संदेश पूरा देखना चाहते हैं तो आप इसे हमारे website hindibiblestudy.com पर देख सकते हैं। ये वीडियो हमारे फरवरी के वीडियोस में अपलोड किया हुआ है, तो जिनके पैकेज में भी फरवरी का महीना शामिल है उनको ये वीडियो उनके माय अकाउंट में फरवरी के वीडियोस में मिल जाएगा। अगर आप हमारे वीडियो फोन पर देख रहे हैं तो अच्छी स्पीड के लिए कृपया गूगल क्रोम या मोजिला फायरफॉक्स ब्राउजर इस्तेमाल करें। तो इनको डाउनलोड करने के लिए आप प्ले स्टोर में जाएं और ऊपर गूगल क्रोम टाइप करें, फिर आप गूगल क्रोम ब्राउजर पर क्लिक करें और उसे इंस्टॉल करें। ये एकदम फ्री है। इसी तरह आप मोजिला फायरफॉक्स टाइप करें, फिर आप मोजिला फायरफॉक्स ब्राउजर पर क्लिक करें और उसे इंस्टॉल करें। ये भी एकदम फ्री है। इसके बाद आप गूगल क्रोम ब्राउजर को क्लिक करके उसे खोलें और उसमें hindibiblestudy.com टाइप करें, मतलब पूरा hindibiblestudy.com एक साथ बिना किसी गैप के। तब हमारा वेबसाइट गूगल क्रोम में खुल जाएगा और आपके वीडियोस अच्छे से चलेंगे। इसी तरह आप मोजिला फायरफॉक्स ब्राउजर भी क्लिक कर सकते हैं और उसमें भी बिना गैप के hindibiblestudy.com टाइप कर सकते हैं। उसमें भी हमारे वीडियोस बिल्कुल आराम से चलेंगे। इसके अलावा अगर आप चाहें तो बेहतर स्पीड के लिए आप वीडियो के नीचे बने प्ले बार पर सेटिंग्स का चिन्ह दबाकर 240p, 240p सेलेक्ट कर सकते हैं, जिससे आपका बहुत ही कम डेटा खर्च होगा। 240 सेलेक्ट करने के बाद आप वीडियो के बाहर कहीं भी क्लिक कर दीजिए, फिर वीडियो को पीछे ले जाकर शुरू से देखिए।